हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel true government jobs में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं EPFO की तरफ से रिलीज़ की गई नई Notification के बारे में, जिसमें कि SSA और स्टेनो के यहाँ पर वैकेंसीज आउट की गई है। तो जी हाँ फ्रेंड्स, एनटीए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की तरफ से ये नई Notification जारी हो चुकी है, जिसमें कि SSA यानी कि सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट और STENOGRAPHER की यहाँ पर वैकेंसीज आउट हुई है, जो कि फिल होंगी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि EPFO में ये वैकेंसीज फिल की जाएगी। तो इसको अप्लाई करने की स्टार्ट डेट 27 मार्च से शुरू हो रही है, पर उससे पहले आपको जान लेना है कि इसमें आपका क्या eligibility criteria रहने वाला है, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर रहना है। तो ये सब हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल Notification प्रेस कर दीजिए। साथ ही साथ हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.truegovernmentjobs.com पर विजिट कर सकते हैं, क्योंकि इस अपडेट के अलावा और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट की वैकेंसीज आउट हो चुकी है। तो आप हमारी वेबसाइट पर अपनी एजुकेशन, अपनी सिटी और अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग जॉब सर्च कर सकते हैं और उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और पिन कमेंट भी कर दूंगी, क्योंकि जो भी दिन भर नई Notification रिलीज होती है उसका अपडेट हम अपने टेलीग्राम चैनल पर सबसे पहले करते हैं। तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर से ज्वाइन कीजिएगा। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं EPFO की तरफ से आई हुई इस Notification के बारे में, जिसमें कि SSA और स्टेनो की Notification रिलीज़ की गई है। पर उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे रोज़ाना आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाने के लिए। तो चलिए इस Notification की पूरी जानकारी के लिए विजिट करते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.truegovernmentjobs.com पर। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हम आ चुके हैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट www.truegovernmentjobs.com पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 250 प्लस यहाँ पर वैकेंसीज आउट की गई हैं SSA और स्टेनो की। तो ये के अप्लाई करने की लास्ट डेट, स्टार्टिंग डेट 27 मार्च रहने वाली है। तो आपको 27 मार्च से इसको अप्लाई करना शुरू कर देना है। तो ऑर्गेनाइजेशन नेम का बात करें तो यहाँ पर एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से ये Notification रिलीज की गई है, जिसमें कि आपकी जो पोस्ट वैकेंसीज रहने वाली है सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट और STENOGRAPHER की यहाँ पर वैकेंसीज रहने वाली है। यहाँ पर टोटल जो वैकेंसीज आउट की गई है 2859 वैकेंसीज आउट की गई हैं, जिसमें कि सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट यानी कि SSC की यहाँ पर 2674 वैकेंसीज रहने वाली है और स्टेनो की यहाँ पर 185 वैकेंसीज यहाँ पर रहने वाली है। तो कुल जो है अट्ठाईस सौ साठ के आसपास यहाँ पर वैकेंसीज रहने वाली है। आगे बात करते हैं eligibility criteria की, तो यहाँ पर एज लिमिट जो है कैंडिडेट की 16 से 27 वर्ष होनी चाहिए और आयु सीमा में छूट है नियमों के तहत। आगे बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए स्टेनो के लिए और ग्रेजुएट पास होने चाहिए आप, और यहाँ पर आपका टाइपिंग टेस्ट भी रहने वाला है। पे स्केल की बात करें तो यहाँ पर पे स्केल आपकी तीस हज़ार से लेकर नब्बे हज़ार तक हो सकती है। जॉब लोकेशन की बात करें तो ऑल ओवर इंडिया की जॉब रहने वाली है, गवर्नमेंट जॉब है। अप्लाई करने का मोड यहाँ पर ऑनलाइन रहने वाला है। आगे बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की, तो यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम रहने वाला है और स्किल टेस्ट रहने वाला है। फिर आगे बात करते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, तो यहाँ पर मेडिकल एग्जामिनेशन रहेगा फिर, और आपको कैसे अप्लाई करना है इसके लिए ये हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना है कि official website recruitment dot N T A dot N I C dot in है, जिसका कि लिंक हमने इम्पोर्टेंट सेक्शन में अपडेट कर दिया गया है। यहाँ पर आपको अपना अकाउंट बना लेना है, यहाँ पर लॉगिन हो लेना है किसी भी ईमेल आईडी या अपने फ़ोन नंबर से, और फिर एप्लीकेशन का प्रोसेस कंप्लीट करना है और भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड कर देने हैं और फिर यहाँ पर आपको पेमेंट कर देनी है और इसका प्रिंट आउट लेके रख देना है। तो एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पर जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए 700 एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है और एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी फीमेल के लिए यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रहने वाली है। अप्लाई करने का मोड ऑनलाइन रहने वाला है। तो यहाँ पर स्टार्ट डेट जो है सत्ताईस मार्च से शुरू हो रही है और इसके जो लास्ट डेट अप्लाई करने की अप्रैल 26 यहाँ पर रहने वाली है। एग्ज़ाम की डेट जब भी आउट होगी तो हम आपको इसके बारे में नोटिफाई कर देंगे। तो अप्लाई करने के सारे important link important link section पर अपडेट कर दिए गए हैं और इसके जो रिटन एग्ज़ाम के लिए बेस्ट बुक जो रहने वाली है उसका लिंक भी हमने आपको वेबसाइट पर अपडेट कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी, तो आप उसे भी चेक कर सकते हैं और इसे अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं और इसे ऑनलाइन या ऑफलाइन माध्यम किसी भी तरीके से ऑर्डर कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन रहता है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.